अस्सलाम वालेकुम, welcome back to my channel. एक नई recipe के साथ मैं आप सबको welcome कहती हूँ। आज मैं आपके साथ शेयर करने लगी हूँ दही पकौड़ियों की recipe. बिल्कुल मार्केट स्टाइल हम इसको बनाएंगे। बाज़ार की पकौड़ियाँ क्यों हमें इतनी अच्छी लगती हैं, क्या हम घर पर नहीं बना सकते? बिल्कुल बना सकते हैं, बहुत ही मज़ेदार बनेगी और मार्केट से कई गुना बेहतरीन बनेगी और बहुत ही सॉफ्ट होंगी। जिस तरह से काफ़ी लोग कहते हैं कि पकौड़ियाँ अंदर से हार्ड रह जाती हैं, तो इस recipe को मिस मत कीजिएगा। चैनल पर न्यू हैं तो ज़रूर सब्सक्राइब कीजिएगा और बहुत ही मज़ेदार ये recipe शेयर होने वाली है, तो मिस मत कीजिएगा। यहाँ पर देखिए ये मैंने पकौड़ियाँ ले ली हैं और जितनी क्वांटिटी आप लेना चाहते हैं ले सकते हैं। इसकी जो recipe है उसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूँगी, तो आप देख लीजिएगा। और इसे हमने डिप कर देना है पानी में। अब यहाँ पर नेसेसरी नहीं है कि गर्म पानी लेना है या ठंडा, नॉर्मल पानी है ये। और इसमें डिप कर देंगे अच्छी तरह से। डिप आपने तकरीबन 40 मिनट ज़रूर करना है, क्योंकि ये स्टोर्ड पकौड़ियाँ हैं, हमने इनको स्टोर किया हुआ है तो थोड़ी सी हार्ड होती हैं। 30 से 40 मिनट आपने इनको ज़रूर डिप करके रखना है। ऊपर से इस तरह से प्लेट दे देंगे ताकि इक्वल ये बिल्कुल डिप हो जाए। तो देखिए 30 से 40 मिनट इसको मैंने भिगोया था और ये बिल्कुल अच्छी तरह से सॉफ्ट हो चुकी हैं, फ्लफ़ी हो चुकी हैं, फोमी हो चुकी हैं और बहुत ही परफेक्ट हैं। ये बिल्कुल भी हार्ड नहीं है, अंदर कोई भी गुठली वगैरह नहीं होगी इसकी। तो अब हमने इसकी पकौड़ियाँ रेडी करनी है। सबसे पहले इस पे डाल देंगे उबले हुए चने। इसके अलावा हमें चाहिए होंगे उबले हुए आलू। दोनों को मैंने बॉयल कर लिया था नमक डाल के। इसके ऊपर हमने वेजिटेबल्स ऐड करनी है और सबसे पहले टमाटर ऐड कर देंगे, खीरा ऐड करेंगे। अच्छा, और यहाँ पर जितनी भी आपने वेजिटेबल्स ऐड करनी है वो आप पर डिपेंड करता है। अगर आपको स्किप करना चाहते हैं तो स्किप भी कर सकते हैं, लेकिन मार्केट में इसी तरह से बनाया जाता है, ज़रूर फॉलो कीजिएगा। ऊपर से डाल देंगे बंद गोभी जो खाने में बहुत अच्छी लगती है। इसको कर देंगे साइड पे और इसी दौरान में हमने फेंट लेना है दही को अच्छी तरह से। ये घर की जमी हुई दही है और इसका लिंक भी मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूँगी। ये recipe भी मैंने बनाई थी और दही भी घर में ही जमी हुई है, तो आप देख सकते हैं यहाँ पर कि कितनी गाढ़ी दही है। इसको अच्छी तरह से फेंट लेंगे। दही में पानी या दूध कुछ भी ऐड मत कीजिएगा और अच्छी तरह से इसको फेंट लेंगे और थोड़ा सा बस नमक हम इसमें ऐड करेंगे और कुछ भी ऐड मत कीजिएगा। अगर आप चीनी ऐड करना चाहते हैं तो वो आप पर डिपेंड करता है, आप ऐड कर सकते हैं। अगर थोड़ा सा मीठा दही करना चाहते हैं तो, लेकिन नमक भी क्वांटिटी में कम रखिएगा, क्योंकि जो बाज़ार से या फिर हम घर में पकौड़ियाँ बनाते हैं उसमें नमक की क्वांटिटी काफ़ी ज़्यादा होती है, तो नमक को कम रखिएगा। अब इस दही को ऊपर से डाल देंगे। देखिए कितनी थिक है ये दही और जितनी क्वांटिटी आपने यूज़ करनी है उस हिसाब से आप यूज़ कर लीजिएगा। दही ज़्यादा होती है तो अच्छा लगता है। अभी तक हमने इसमें कोई भी चाट मसाला कुछ भी ऐड नहीं किया, ऊपर से ऐड करेंगे।
दही डालने के बाद हमने इसकी बहुत अच्छी तरह से मिक्सिंग करनी है। पहले हम चटनी ऐड करेंगे ग्रीन वाली, ये पुदीना, धनिया और हरी मिर्च वाली चटनी है। इसमें लहसुन ऐड नहीं की हुई, जस्ट ये सिंपल ही इसी तरह मैंने ब्लेंड कर ली थी और थोड़ा सा पानी ऐड किया था, बस यही ऐड करेंगे। और इसके ऊपर मैं डाल दूँगी थोड़ा सा चाट मसाला। आप अगर ज़्यादा खाना पसंद करते हैं ज़्यादा डाल लीजिए, आप पर डिपेंड करता है कि कितना आप लाइक करते हैं। चाट मसाला ज़रूर ऐड कीजिएगा क्योंकि हम इसे मार्केट स्टाइल बना रहे हैं। अब हमने इसको अच्छी तरह से मिक्स कर लेना है और बहुत अच्छी तरह से मिक्सिंग करेंगे। उसके बाद हमने अदर जो वेजिटेबल्स हैं वो ऐड करनी है। जस्ट हम इसके ऊपर प्याज ऐड करेंगे और अगर साथ हमने सर्विंग करनी हुई तो वेजिटेबल्स को इसी तरह प्लेट में रख देंगे। जिसने जितना वेजिटेबल यूज़ करना होगा, सैलड यूज़ करना होगा वो कर लेगा। तो ये हमारी dahi bhaliyan या फिर Dahi Pakoriyan रेडी हो चुकी हैं, तो आप इनको ज़रूर ट्राई कीजिएगा इसी recipe को फॉलो करते हुए। और डिप जिस तरह से मैंने किया है पकौड़ियों को उसी तरह से कीजिएगा तो बहुत परफेक्ट बनेंगी, बहुत मज़ेदार बनेंगी। और जितनी भी साथ आपने वेजिटेबल्स रखनी है, सैलड रखना है वो साथ रख दीजिएगा, जिसने जितना भी यूज़ करना हो वो यूज़ कर लेगा। अगर आपको मेरी recipe अच्छी लगी है तो काइंडली मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिएगा, बेल आइकन भी प्रेस कीजिएगा और वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा और इस recipe को ज़रूर ट्राई करके देखिएगा। ऊपर से बस हम थोड़े से डाल देंगे सैलेड जिसमें प्याज शामिल है और ऊपर से थोड़े से डाल देंगे हम चाट मसाला और इस तरह से सर्व कर देंगे। थैंक्स फॉर वॉचिंग। अल्लाह हाफिज़।